हेलो गाईज आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही चटपटा और टेस्टी नास्ता आलू पकोड़ा तो इस आलू पकोड़ों का हम बहुत ही अलक और डिफरेंट तरीके से बनाने वाले बहुत ही टेस्टी बन करके तयार होता है तो चलिए सुरू करते हैं आज की रिस्पी रिस्पी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक किजेगा और मुझे कॉमेंट करके बताएगा कि आज की आपको कैसी लगी आलू पकोड़ा बनाने के लिए हमें सबसे पहले बेटार रेडी करेंगे तो बेटार रेडी करने के लिए मैंने एक बाउल लिया इसमे क्रैश करके यूज करेंगे इससे बहुत ही अचा टेस्ट आएगा और पाजन शक्ती भी बहुत अच्छी होती क्योंकि पकोड़ा थोड़ा हैवी होता है तो अब हम इसमें आट कर देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर इससे हमारे पकोड़े का कलर बहुत प्यार करेंगे हरी धनिया की पत्ती तो मैंने हरी धनिया को वर्ष कर लिया है आइट करेंगे और सभी चीजों को सुखा सुखा अच्छे से मिक्स करेंगे जब हम सुखा सुखा अच्छे से मिक्स करेंगे तो एक दूसरे से अच्छे से मिक्स हो जाता है तो यहाब हमने सभी तो अब हमें इतनी का इसे टेंसी का बेटर चाहिए अब क्या करेंगे इसको ढख करके 10 मिट सेट होने के लिए रख देंगे तब तक हम बाकी चीजे तयार कर लेते हैं मैंने लिया है आलू प्याज और हज़ धनिया की चटनी तो प्याज को मैंने छिलका उतार करके और जैसे कट करते हैं वैसे आलू कि चट में आठेक लिए चैंटनी की चटनी का वीडियो आपको मेरे यूटूब चैनल पर मिल जाएगा तो आप वहां से ले लीजेगा और आप हम क्या करेंगी चलेंगे नेक्स्ट स्टेप पे तहाँ पे आलू को पानी से बाहर निकाल करके लेंगे मैंने आलू को पानी मच ताकि आलू काला नहीं डआता है तो आलू को अगर हम पानी में रखेंगे तो काला पढ़ने लगता है तहाँ पे आलू को मेंने प्ले थार लिए और भूत फपोल पर companion ₩ फेला तो आप जितनी अच्छे से चटनी आलो को पर रखेंगे फैलाएंगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा इस बात को ध्यान रखते हुए आप अच्छे से रख लीजिए तो इसी प्रसेसे हम सारे आलो में चटनी आदा दचमच फैला लेंगे सारे आलोग उपर मैंने चटनी अच्छे से फैला लिया है तो अब हम क्या करेंगे इसको उपर रखेंगे प्याज जो हमने कट करके रखा हुआ था एक एक प्याज को उठाएंगे और चटनी को उपर रख देंगे इसी प्रोसेस से मैंने सारा तयार कर लिया है बहुत ही अच्छा दिख रहा है बहुत ही टेस्टी दिख रहा है अभी तो जब फ्राइ करेंगे तो कितना टेस्टी दिखेगा तो मैंने लिया यहाँ पर बेटर बेटर का हम कैप उठाएंगे और फिर हम आलू उठाएंगे जो कवर हो जाएगा तो फिर खुलेगा नहीं तो हमने अच्छे से डाल दिया है अब हम नीचे से उठा लेंगे मतलब आलू के पास से हम उठाएंगे तो आप देख पार है कि मैंने इसको ठाल लिए अब हम इसे डारेक्ट ऑल में डाल देंगे फ्राइ होने के लिए तो इसी प् और छी बार में चार प्राइए और फिर प्रण देंगे जैसे पाकोड़े का कलर चेंज हुआ जाएगा लाइट ब्राउन कंलर को को जाए या और भी डर्क गोल्न कलर का हो जाए तो समझे एक पिकुड़ा हमारा हो चुका है फुर्ण करने में चार से पांस मेट का समय लग हो गाए तयार भी टेस्ट Çो पर आपको एक पकड़े को कट कर दिखा ती गाई जब भी पाना नीचे पहले परे तुसके साभ चटनी सर्फ करते ते Haar कुछी पकोड़े चाहिए चाहिए लागती लेकिन यहां पे इस रेस्पी में तो हमने चाहिए अंदर इस्तमाल किया है तो हमें यहां पर चेटनी सर्फ करने के कौई जिरुत नहीं है अल्रेडी बहुत ही टेस्टी हमारा पकोड़ा बन करके हुआ है ता यार गाईस आज की आपको कैसे लगे मुझे कॉमेंट करके कॉमेंट बॉक्स ने बताईगा रस्पी अच्छी लगे तो वीडियो कर लाइक कीजिए गा मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाय गाईज